तो दोस्तों फाइनली तमन्ना बाटिया वे राजकुमार राव इस्टारा न्यू फिलम स्ट्री टू का ट्रेलर निकल के याद चुका है जिसकी लेंद नजराई हमें 2 मिनेट वे 24 सेकंड्स बाकी वे इस फिलम में और कोंगों से एक्टर नजराने वाले हैं तता इस फिलम की कहानी क्या होने वाले है साथ इसके राइटर वे डारेक्टर कौन है वह ये फिलम कब रिलीज होने वाली है साथ इसका टोटल बजट कितना है ये सारी बाते दोस्तों आपको इस वीडियो मे जानने को मिलने वाली है तो हुई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले करपया चैनल को सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को भी लाइक कर दे तो इसी के साथ इस फिलम में हमें तमना बाटिया राजकुमार राव पंकस तिरपाटी अपर सकती खुराना अभी से एक बेनर जी के साथ साथ अक्षे कुमार वे वरून दवन का केमियो भी नजरा सकता है बाकी वहीं दोस्तों ये एक होरर वे कोमेडी मुवी होने वाली है जिसकी डूरे से नजरा आने वाले दो गंटे वे 15 मिनट की बाकी वहीं बात करे कहानी की तो इसमें हमें इस्तरी के साथ एक और नेचल सकती देखने को मिलने वाली है जिसका नाम है सरकटा और सरकटा वहीं है जिसने इस्तरी को पूर्ण तर इस्तरी बनाया और इस कहानी के एकोर्डिंग सरकटा तब ही आता है जब स्तरी उस जगह पर नहीं होती है और वहीं पर सरकटा को बगाने के लिए औरिजिनल स्तरी को भी बुलाय जाता है ताकि स्तरी स्रकटे से अपना बदला पुरा कर सके साथ ही साथ हमें ये भी नज़राता है कि गाओं के सबी मर्द सरकटे के वस्में हैं और वहीं ये लोग कुछ ने कुछ ऐसी गलती कर देंगे कि इस तरीकों आना ही पड़ेगा बाकी वहीं बात करे कानी में डायलोग की तो पंकस्तिरी पार्टे के भी सारे कॉमेडी डायलोग सुनने को मिलेंगे बहुत ही बेतरी न तरीके से साथ ही राजकुमार राव के भी कुछ कॉमेडी चीन नज़राने वाले हैं साथ साथ इस फिलम में हमें वीजियो लिपेक्ट भी बहुत सांदार देखने को मिलने वाले हैं तो इसमें हमें एक से बढ़कर एक लाजवा म्यूजिक भी सुनने को मिलेगा वह एक कोमेडी का तरका भी बाकी वहीं सी के साथ ये फिलम भी 15 अगस्त यानि 77 दिवस पे रिलीज होने वाली है वह इसके राइटर वे डारेक्टर की बात करें तो वह है अमर को सिक वह इस फिलम का टोटल बजट है एक सो सी करोड बाकी वहीं दोस्तों आजगी सूडियो में इतना है आप लोगों को सूडियो में दीवी जन करके जिलगी मुझे कमेंट करके जरू बताना साथ चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे इस वीडियो को भी लाइक कर दे तो दोस्तों मिलते एक लिए इंटेस्टिक रिवी के साथ तब तके लिए बढ़ा टेक कर